गुद मॉर्निंग इस्टूडंट आज हम बीट फिस्टियर इक लास में आपके जो पेपर में इसमें कंटम्टरेडी इसमीस ओफ एजुकेशन इंडियन एजुकेशन में पॉपुलेशन, एजुकेशन, मीनिंग और डेफिनिशन के बारे में करें, जैसा की आप सब्ध दिंगिंग की जन संख्या सिछा अगर सिर्फ जन शंख्या की बात करें निगाए जन संख्या की बात करें तो जन मल संख्या अगर आप देखिएot लोग और संख्या हम का इसा जंभर dotuhan मेंजिए काुंटिंग तो लोगों का क्या करना अपने प्रफ्रण को सिच्छा से जोडते हुए हमें से समझते हैं तो कहीं न कहीं आप इसकी अभी प्राय को समझेंगे कि जनसंख्या का जो दात्पर है वो कहीं न कहीं परिवाद, समाज, देश तथा संसार में जनसंख्या की इस्तिती का अध्यम्गान है जनसंख्या सिच्छा के ओधारना का उदय की हम बात करें तो अनेक देशों में जनसंख्या बिस्पोट के कारार इसका उदय हुआ क्योंकि अधित जनसंख्या बढ़ने से ही इसकी ओर नोगों का ज्यान गया और ये एक समस्य के रुप में हमारे समझ उगरी तो जनसंख्या सिच्छा ना तो परिवार नियोजन है और ना ही योन सिच्छा किन्तो इन तोनों से सम्मंदित बातों का समावेश जनसंख्या सिच्छा में किया जाता है जनसंक्या सिच्छा परिवार को छोटा या बड़ा रखने की सिच्छा देने वाली सिच्छा भी नहीं कहीं जा सकती है कि हम यहाँ पर ऐसी बात करें कि हमें इपने परिवार को छोटा रखना है बड़ा रखना है मुख रूप से अगर आप बात करें तो जनसंक्या सिच्छा का समद्ध सामाजिक, आर्थिक और सांस्क्रितिक उत्थान से है जिसमें जनसंक्या नीतियां और राज्टी कारक्रम जितने भी बनाये जाते हैं या विकास कारक्रम से सम्मंदित होने चाहिए आप इन सब बातों से देख सकते हैं कि जनसंक्या सिच्छा जो है वो कही न कहीं जीवन इस तरको उच्छ बनाने और सुखी जीवन की समभाव नाव में ब्रदी करने वाली सिच्छा है इसलिए हम इसके अर्थ को और अधिक तब इसक्ष्ट कर सकते हैं जब हम ब्रदी से कुछ नहीं बिद्रूंगों बात करें तो बात करते हैं हम जनसंक्या सिच्छा एक सेच्छिक कारक्रम है जिसमें जनसंक्या के आकार में होने बाले परिवर्टन के फल्सरूप व्यक्तिगत तथा सामाजिक प्रभावों के समद्ध में जानकारी प्राप्त होती है तो इस रूप में हमने क्या देखा कि जनसंक्या सिच्छा क्या है एक तरह से कारक्रम है जो सैचिक रूप से चलाये जाते हैं जिसमें जनसंक्या के आकार और उसके परवर्टन के परणाम से रूप हम क्या व्यक्तिगत और सामाजिक प्रभाव होते हैं उन समंधों को ग्यात रखे इसी क्रम में आगे बढ़ते हुए हम कुछ डेफिनिशन देखते हैं जो व्यक्तिगत लोगों ने अपने पिचारों की द्वारा हमारे समझ प्रस्तुत की हैं पहली डेफिनिशन यहाँ पर है आपका यूनेस्कों के अंशार तो यूनेस्कों ने जनसंख्या सिच्छा को किने किस रूप में देखा है उसने बताया कि जो जनसंख्या सिच्छा है वै एक सेचिक कारक्रम है जिसमें परिवार, समधाय, राष्ट और विश्व की कि इसी क्रम में आगे बढ़ते हुए प्रोफेसर एस के दुबे के अंशार उनकी द्वारा कही गई बात को यह दि हम देखें तो जनसंख्या सिच्छा केवल जनसंख्या से शमादित ही नहीं वरन इसके प्रतिविक्सित मूर्यों का थरश्टीकोरों के प्रतिवी है और इ सेवल हम भी यह नहीं कह सकते कि लोगों को हमें जगाना है उनके रुसाड़ जो विक्सित मूल है उनके द्रश्टिकोडों के लिए भी है और इसकी गुणात्मक्ता क्या होनी चाहिए इसकी मात्रात्मक्ता यानि क्वालिटी क्या होनी चाहिए इस बात का भी हमें इसमें ध् सब्सक्राइब करें तो यह कुछ डेफिनिशन आपके समझ में रखी तो मुखरूप से यदि आप ध्यान रखें इन सब परिवाशाओं को तो कही न कही इन परिवाशाओं से क्या इसपर्ष्ट होता है बाई किसी के विचार है और हम जब सामने वाले के विचार सुनते हैं तो हमारी मन में भी तो कुछ तर्फपून विचार आते हैं उससे रिलेटेड है तो कही न कहीं हम बात करें अगर जनसंख्या से चाखी तो यह एक सेचिक कार्प्रम है प्रमप्रूप से हम देख सकते हैं योजनात्मक कार्प्रम है इसका संबंद जनसंख्या के कारण फ्यक्तिलत एवं सामाजिक जीवन पर पढ़ने वाले आगे इसी क्रम में बढ़ते हुए कल की क्लास में बात करेंगे जनसंख्या सिच्छा की विसेष्टाएं और उसकी प्रक्रती के बारे में कि जनसंख्या सिच्छा का नेचर क्या हो सकता है उसकी विसेष्टाएं क्या हो सकती है इसकी बात करेंगे तो थैंक्यू सो मज सभी बच्चों को आप सभी बच्चों से ये अनुरोध है कि आप अपनी क्लास को रेगुलर यूटूब HDCM चैनल पर जाकर देखें और अपने विशय से सम्मधित जो भी प्रकरण है उनको कम्प्रीट करते चले नोट्स भी बनाते चले ये आपके लिए परिच्चा की दरश्टी से बहुत ही उत्तम होगा तो आप लोग अपनी क्लास किसी भी प्रकार से मिस ना करें रेगुलर क्लास अपनी अटेंड करते रहे और मैं डेली के वीडियो जो अप्लोड करती हूँ आपके यूटूब चैनल पर उसकी जो लिंक है वो मैं ग्रूप पर सेयर कर देती हूँ तो आप वहाँ पर जाकर उस लिंक को ग्लिक करके वो वीडियो देख सकते हैं तैंक यू सो मच्छू